A man spends 1600 per month for 3 months and 2200 for the next 9 months and saves 11400 in a year. Find out his average monthly income. Question को स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Educators Academy को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको वीडियो की लेटेस्ट सब्सक्राइब करने के बाद हम उसको डिवाइड कर देंगे तो फिर हमारे पास मन्तली इंकम आ जाएगी तो सबसे पहले हम किया calculate करेंगे उसकी total income तो सबसे पहले देखें कि जो 1600 है वो कितने महीने तक खरच करता है management 1600 पर मन्त फार थी मन्स थी मन्स के लिए वो 1600 जो है वो खरच करता है ये इसको अगर multiply करें तो ये हमारे पास बन जाएगा 4800 थीक है अब next 9 months के लिए वो 2200 जो है वो spend करता है 2200 को हम 9 से अगर multiply करें तो हमारे पास 9 months की जो है वो उसकी income आ जाएगी तो इसको हम इसे multiply करें तो हमारे पास आ जाता है 19800 इनिस हजार आठ सो ये income तो होगी ना 3 और 9 12 महीनों की लेकिन इसके इलावा भी उसकी income है जो वो saving की सूरत में है ये 11,000 और 400 जो उसकी saving है वो कितनी है saving भी तो उसकी income है ना तो हम saving को भी उसमें शामिल करेंगे वो है 11,000 और 400 तो अब क्या करेंगे अब इसको हम कर देंगे plus तो हमारे पास क्या आ जाएगी उसकी total जो है वो income जो है वो 12 months की जो है वो income आ जाएगी अगर हम इसको जो है वो इसको total करें तो ये हमारे पास आ जाएगा जो है वो 16, 16 और 420, 0-2, 2 और 4, 6, 15 और 1, 6 और 1 इदर आया 36,000 जो है वो उसकी yearly income है ये बारह महिनों की income है अगर हम अब average के फॉर्मूला में average का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है average is equal to sum over n तो sum हमारे पास कितना आ गया बारह महिनों का 36,000 ये देखें 36,000 और महिने हमारे पास कितने हैं 3 और 9 बारह अब हम इसको divide कर देंगे तो हमारे पास answer आ जाएगा बारह तीन पे जाएगा तो बाकि 3,0 यहाँ पे आ जाएगे तो यह बन गया 3,000 तो उसकी average जो monthly income है वो कितनी है 3,000